नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 24अप्रैल2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक और राशिफल लेकर। वार के स्वामी बुध देव को नमस्कार कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। आज बुधवार, वैशाख मास, कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और यह तिथि प्रातःकाल ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट तक है और इसके पश्चात षष्ठी तिथि होगी। आज मूल नक्षत्र है जो कि शाम को छह बजकर के छत्तीस मिनट तक है और इसके पश्चात पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र होगा। शिव योग है, तैतिल करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। आज अभिजित मुहूर्त नहीं है कोई। राहु काल का समय आज दोपहर में 12 बजे से लेकर के एक बजकर के तीस मिनट तक, यानी डेढ़ बजे तक रहेगा। इस काल में कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रायः लोगों की यह शिकायत होती है कि घर में हम चार ही सदस्य हैं, लेकिन कलह की स्थिति बनी हुई है। किसी न किसी कारण से मतभेद सब में, एक दूसरे में कोई एक दूसरे का चेहरा नहीं देखना चाहता, कोई एक दूसरे के पास 10 मिनट भी बैठ जाए तो मतभेद शुरू हो जा रहा है। घर का विकास रुक सा गया है, बरकत रुकी हुई है, बाधित है। यह शिकायत प्रायः आम लोगों की होती है। आज का जो मैं दिव्य महाप्रयोग बताने जा रहा हूं, यह दिव्य प्रयोग आपकी इस समस्या का सर्वाधिक श्रेष्ठ निदान है। बात करेंगे पहले ग्रह स्थितियों की। सूर्य मेष राशि में अपनी उच्च राशि में संचरण कर रहे हैं और मंगल वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। राहु का संचरण जारी है मिथुन राशि में, गुरु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं वक्री होकर के, और वहीं केतु, शनि और चंद्रमा धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। शुक्र और बुध मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आज आपके पूरे दिन का हाल मैंने तैयार किया है। वो नए दर्शक जो इस कार्यक्रम से आज पहली बार जुड़े हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी चंद्र राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी राशि है। अगर आपको अपनी चंद्र राशि के बारे में जानकारी न हो, उससे आप अगर अनभिज्ञ हैं, तो आपको अपनी नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख लेना चाहिए। बात करते हैं आज के दिव्य महाप्रयोग की। बहुत सरल है आज का दिव्य महाप्रयोग।
प्रयास कीजिए कि घर की बहुएं या घर की, सबसे बेहतर हो कि घर की बहू इस प्रयोग को करे। घर की बहू अगर इस प्रयोग को करे तो आपके घर में अगर कलह का वातावरण है, विकास बाधित है, बच्चों का विकास नहीं हो रहा है, या आपके घर में बच्चे विवाह योग्य, लड़के या लड़कियां विवाह योग्य हो गए हैं, उनका विवाह नहीं हो पा रहा, संतानोत्पत्ति में बाधा हो रही है, यानी तरह तरह की समस्या, बुधवार के दिन ही इस प्रयोग को करना चाहिए। घर की बहुएं करें ज्यादा बढ़िया। नहा धोकर के स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर के और प्रातः काल करना पड़ेगा, इस बात का भी जरा ख्याल रखिए। बहुत लेट करना फायदेमंद नहीं होगा। स्नानादि से निवृत्त होकर के प्रातः काल और आटे में थोड़ा गुड़ डाल देना है और आटे को गूंथ लेना है, मीठा आटा बना लेना है और उसी आटे की रोटी पकाइए। यह मीठी रोटी हो गई। अब इसी रोटी को घर की बहू घर के छत पे चली जाए और कौवे को खाने के लिए दे दे। इससे घर में किसी भी प्रकार का अगर पितृदोष जैसी स्थिति बनी हुई है या कलह का वातावरण हो रहा है, घर का विकास अवरुद्ध है, घर में चार सदस्य हैं लेकिन आपस में मतभेद, कलह, अनबन की स्थिति रह रही है, बच्चों का विकास बाधित हो रहा है, विवाहादि में समस्या उत्पन्न हो रही है, संतानोत्पत्ति में बाधा उत्पन्न हो रही है, यह प्रयोग बहुत ही श्रेष्ठ सिद्ध होने वाला है। आप इस प्रयोग को करके लाभ अवश्य उठा सकते हैं। चलते हैं राशिफल की तरफ। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि। आपकी राशि से चंद्रमा भाग्य भाव में संचरण कर रहे हैं। सीधी सी बात है, आपके लिए समय सर्वाधिक अनुकूल रहने वाला है। जिससे भी आप मिलेंगे आज वह आपसे प्रभावित होने वाला है। घर, परिवार, रिश्तेदार, जमीन जायदाद से संबंधित जितने भी मामले हैं सब आज बड़ी सरलता से हल हो जाएंगे। आज का दिन आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है। अतः जो भी समस्याएं हैं, जो भी परेशानियां हैं, जो पूर्व से आ रही परेशानियां जिस जो आपको परेशान कर रही हैं, उससे बाहर निकलने का दिन है। जो भी कार्य जिसे लेकर के आप कई दिनों से बैठे हुए थे, पूरा नहीं कर पा रहे थे, आज उसे पूरा करने का प्रयत्न करिए, पूरा हो जाएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है और व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। किस्मत का संपूर्ण साथ आपको मिलने वाला है। लाभ की स्थिति बन रही है। व्यापार संबंधी नई योजनाओं का आज क्रियान्वयन होगा। नई योजनाएं आप बनाएंगे। आज आपको कोई भी पुरानी वस्तु नहीं खरीदनी चाहिए। अगर आप मेष राशि के हैं और अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव मिलने जा रहा है। प्रेम संबंधों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। प्रेमी के साथ कहीं घूमने फिरने जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन संपूर्ण रूप से सुखद दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थी वर्ग के लिए तो कहना ही नहीं, आज का दिन बहुत ही सुखद और श्रेष्ठ है। गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आपको लाभ मिलने वाला है। विदेश में रह करके अगर आप शिक्षा अध्ययन कर, शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, आपको सफलता मिलने वाली है। यानी कि विद्यार्थी वर्ग के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, परिस्थिति शत प्रतिशत आपके पक्ष में है। सेहत की अगर बात कर लें, सेहत में कोई विशेष कठिनाई रहती हुई नहीं दिखाई पड़ रही है। जरा पेट का ख्याल रखिएगा। और त्वचाजन्य, ये सामान्य रोग, कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है, त्वचाजन्य रोग की शिकायत हो सकती है, सावधान रहिए। हालांकि आज काम थोड़ा ज्यादा रहेगा, इसके चलते आप शाम को थोड़ी थकान महसूस करेंगे। क्या करना चाहिए, आज घर से दही खा करके निकलिएगा, दही खा करके ही जाइएगा, सभी काम बन जाएंगे आपके। लकी अंक आज आपके लिए नौ रहने वाला है, यानी पूर्णांक आज आपका लकी अंक है और लकी कलर है लाइट ग्रीन। बात वृषभ राशि की कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? देखिए, बहुत बढ़िया तो दिन नहीं कह सकता। केतु, चंद्रमा और शनि तीन तीन ग्रह अष्टम स्थान में संचरण कर रहे हैं, सावधान रहना होगा। सभी, सभी फैसले सही हो जाएं ये जरूरी नहीं है। आज अपने मन की आवाज आपको सुननी होगी। कोई बड़ा मौका आज आपको जरूर मिल जाएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए पदोन्नति का योग बन रहा है और वहीं वेतन सहित कई मामलों में अधिकारियों की सहानुभूति आपको प्राप्त होने वाली है। लेकिन चूंकि आज मानसिक अशांति बहुत ज्यादा रहने वाला है, अतः किसी भी मामले में अगर कोई फैसला लेना है बहुत सावधान रहिएगा, कोई जल्दबाजी मत करिएगा। और किसी भी मामले में जहां आपने जल्दबाजी की, नुकसान अपना तय समझिएगा। व्यापारी वर्ग के लिए दिन वैसे तो सामान्य है, पैसे का अगर निवेश कहीं करते हैं तो सोच समझ करके करना चाहिए। शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि पैसा डूबने की संभावना है। आज अपना वाहन किसी को चलाने मत दीजिए और कोई और वाहन चला रहा हो उसके पीछे मत बैठिए। विशेष रूप से दोपहिया वाहन इत्यादि पर अगर आप पीछे बैठते हैं तो आज आपको सावधान होकर के बैठना चाहिए, क्योंकि चोट चपेट की घटना अवश्यंभावी है। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहेंगे। जीवन साथी की सेहत को लेकर के आज आप चिंतित रहने वाले हैं। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो मेहनत के अनुसार परिणाम उतना श्रेष्ठ नहीं मिलेगा, परिणाम कम ही मिलेगा, जिसके चलते आज आपको तनाव की स्थिति रहेगी। पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, यानी इसके कारण आप परेशान हो सकते हैं और मौसमी बीमारी भी आज आपको परेशान कर सकती है। लकी अंक आज आपके लिए पांच रहने वाला है और लकी कलर है ब्राउन। बात मिथुन राशि की करते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? राशि से चंद्रमा सप्तमस्थ, चंद्रमा शनि और केतु सप्तम में युति बना करके लग्न को देख रहे हैं, यानी आपकी राशि को देख रहे हैं। आप जो काम कर रहे हैं उसका मनचाहा परिणाम आपको मिलने वाला है। नए विचार पूरे दिन आपके मन में आएंगे। सफलतादायी यात्रा की भी सूचना मिल रही है और ये यात्रा आपके लिए फायदा देने वाली है। नौकरी कार्य क्षेत्र में काम की आज अधिकता रहने वाली है, लेकिन आपके लिए आज का दिन बहुत ही श्रेष्ठ है। व्यापारी वर्ग की अगर बात करें तो कहीं पैसा फंसने की भी संभावना है, अतः निवेश करने के समय जरा सावधानी रखिएगा और किसी को भी पैसे मत दीजिएगा। आज कोई अगर आ जाता है पैसा मांगने या उधार कोई व्यापार है तो आज भर रुकिए, एक दो दिन रुक जाने में कोई बुराई नहीं है। अगर कोई पुराना विवाद आपका चल रहा है उसे निपटाने का प्रयत्न कर रहे हैं, आज निपट जाएगा। आज आप किसी से भी जोर जबरदस्ती मत करिए। जोर जबरदस्ती करके अपना अगर काम करवाना चाहते हैं तो वो व्यक्ति काम तो क्या करेगा, आपका काम बिगाड़ देगा। तो जरा सावधान रहिएगा। पार्टनर से आज आपको सभ्यता के साथ पेश आना चाहिए। हो सकता है किसी और के आगमन से या घर में कोई नया सदस्य आए, कोई रिश्तेदार आए, जिसके चलते आप पति पत्नी में अनबन हो जाए और मतभेद हो सकता है। एक बात बता देता हूं कि आज आपको अपने जीवन साथी को अगर समझना है तो भावनात्मक रूप से समझिए, उनकी भावनाओं की कदर करिए, उनकी भावनाओं को समझिए। प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य है, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती है। विद्यार्थी वर्ग की अगर बात कर लें, दिन बहुत बढ़िया है। अगर आप प्रतियोगिता परीक्षा के विद्यार्थी हैं, बहुत आसानी से सफलता आपको मिलने वाली है। लॉ के विद्यार्थी हैं, मैनेजमेंट के भी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। सेहत की बात कर ले, मानसिक तनाव और तनाव और थकान, नींद की कमी से आप आज परेशान रह सकते हैं। हनुमान जी के मंदिर में जाइए, हनुमान जी को तिलक लगाइए और वही तिलक फिर अपने माथे पर लगाइए, सारे काम आपके बन जाएंगे। लकी अंक आज आपके लिए आठ रहने वाला है और लकी कलर है लाइट येलो, पीला, हल्का पीला। कर्क राशि की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। राशि से चंद्रमा का संचरण षष्ठस्थ हो रहा है। षष्ठम भाव में बैठे चंद्रमा जो कि आपके लिए आपके राशि के पति हैं, अगर कोई बुरी आदत है, चाहे वो नशे की आदत हो, यहां तक कि अगर आप सामान्यतया चाय बहुत ज्यादा पीते हैं और उसको छोड़ने की सोच रहे हैं कई हो कई दिनों से, तो आपको प्रयास करना चाहिए। या कोई और बुरी लत हो, कोई गलत संगति हो, इससे आज आप बचने का प्रयत्न करिए, इससे मुक्ति पाने का प्रयत्न शुरू कर दीजिए। प्रयास शुरू करेंगे, सफलता मिल जाएगी। धनागमन के संयोग बन रहे हैं, वेतन वृद्धि की सूचना मिलने वाली है या प्रमोशन से संबंधित खुशखबरी भी आपको प्राप्त होने वाली है। धैर्य से काम लेना होगा। ऑफिस में या कार्यस्थल पर किसी भी प्रकार के फालतू वाद विवाद में नहीं पड़ना होगा। व्यापारी वर्ग के लिए भी दिन आज सामान्य है। जमीन जायदाद से संबंधित अगर काम करते हैं तो लाभ मिलेगा। शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो किसी जानकार की सलाह ले लीजिएगा, अन्यथा पैसा फंस जाएगा। आज आपको एक बात बता देता हूं कि विवाद की स्थिति बहुत ज्यादा गंभीर रूप से दिखाई पड़ रही है, यानी विवाद होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज आपको विवाद से सावधान रहना चाहिए, विवाद से दूरी बना करके रखिए, यही आपके लिए बढ़िया है। किसी का अपमान बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि आज अपमान करने से आपको नुकसान होगा। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन सा-, सामान्य रहने वाला है। अपनी वाणी पर आपको संयम रखना होगा। दाम्पत्य जीवन की अगर बात करूं तो दाम्पत्य जीवन में स्थिति सामान्य रहने वाली है, यानी प्रेम संबंधों के लिए भी दिन ठीक है और दाम्पत्य जीवन भी सुखद दिखाई पड़ रहा है। हालांकि जीवन साथी की सेहत को लेकर के आज आप थोड़े परेशान रहेंगे, क्योंकि पुराना रोग उभर जाने के कारण जीवन साथी परेशान रहेगा और जीवन साथी परेशान रहे तो आपका परेशान होना स्वाभाविक है। विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूंगा, हालांकि आप बाहर जाकर के शिक्षा ग्रहण करने के लिए प्रयत्नशील हैं तो आज आपको इस मामले में सफलता मिल जाएगी। सेहत के मामले में थोड़ी परेशानी है, अचानक सिरदर्द या अनिद्रा की शिकायत आज आपको हो सकती है।
आज आप किसी गरीब को कुछ दान दीजिए, कोई पुराना कपड़ा, कोई कोई भी चीज जो भी आपके पास हो, अगर अधिक है तो दान अवश्य करिए, किसी गरीब को लाभ मिल जाएगा। लकी अंक आज आपके लिए चार रहने वाला है और लकी कलर है ब्लू। बात सिंह राशि की करते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? देखा जाए तो आपकी राशि से चंद्रमा का संचरण पंचम में चल रहा है, बहुत बढ़िया है। कहीं पर धन फंसा हुआ है, निकालने के लिए बहुत अच्छा योग बन रहा है, कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। आज प्लानिंग बना करके अगर आप काम करते हैं तो हर मामले में आपको सफलता मिल जाएगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, अगर इस मामले में विचार करें तो अधिकारियों से आज आपके संबंध बहुत अच्छे रहेंगे। किसी नए ऑफर के लिए आज आपको तैयार रहना चाहिए। वहीं व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। पूर्व से आ रही समस्या से आपको मुक्ति मिल जाएगी, रुका हुआ पैसा मिल जाएगा। आज किसी से बेवजह वाद विवाद और जिद नहीं करनी चाहिए, इससे नुकसान आपको हो जाएगा। अपना काम बनाने के लिए झूठ भी मत बोलिए, इससे भी आज आपको नुकसान हो जाएगा। प्रेम संबंधों की बात करें तो आज प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं दिखाई पड़ रहा है। तनाव और अनबन की स्थिति आपके लिए बन रही है। दाम्पत्य जीवन सुखद है, दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी नहीं। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें, अच्छी सफलता मिलने वाली है आपको। हालांकि मन थोड़ा सा असमंजस की स्थिति में रहेगा, आलस्य की स्थिति रहेगी, लेकिन थोड़ी सी मेहनत से ही आपको बेहतर सफलता प्राप्त हो जाएगी। सेहत की बात कर लें तो आंखों से संबंधित परेशानी आपको हो सकती है और वहीं पेट से संबंधित परेशानी भी आपको हो सकती है। क्या करना चाहिए? हनुमान जी के मंदिर में जाइए और पीपल के पत्ते पर राम राम अंकित करिए चंदन से और हनुमान जी को अर्पित कर दीजिए, लाभ हो जाएगा। लकी अंक आज आपके लिए छह रहने वाला है और लकी कलर आज आपका कत्थई है। बात कन्या राशि की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है तो राशि से चंद्रमा चतुर्थ में संचरण कर रहे हैं, सुख भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आपका जीवन बड़ा सहज और सामान्य रहने वाला है। जल्दबाजी या अति उत्साह में कोई काम मत करिएगा। कार्य क्षेत्र में आज आपका प्रदर्शन बहुत जबरदस्त रहने वाला है। कार्यस्थल पर आपकी इमेज बड़ी जबरदस्त आज निखर करके आने वाली है। व्यापारी वर्ग के लिए दिन सामान्य है, परंतु निवेश करने से पहले आपको विचार कर लेना चाहिए। कोई भी जोखिम भरा निवेश अगर कर रहे हैं तो मैं मना कर दूंगा, क्योंकि ऐसा करके आपको नुकसान हो जाएगा। वहीं शेयर मार्केट में आप निवेश करते हैं तो सावधान रहिए, क्योंकि शेयर मार्केट में निवेश करने से भी आपको जरा सा नुकसान की संभावना दिखाई पड़ती है। तो इस मामले में आपको सावधान होना चाहिए। आज क्या नहीं करना चाहिए? जोखिम भरा कोई भी काम आज आपको नहीं करना चाहिए। प्रेम संबंधों की बात कर लें तो दिन बहुत अच्छा है। पूर्व से चली आ रही अनबन खत्म हो जाएगी, दूर हो जाएगी, लेकिन जीवन साथी के साथ ठीक विपरीत अनबन होने की संभावना दिखाई पड़ रही है। हालांकि आने वाले थोड़े ही समय बाद सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा आपके प्रयत्न से। विद्यार्थी वर्ग के लिए देखा जाए आज का दिन भाग दौड़ भरा रहेगा।
पढ़ाई बहुत अच्छी आज आपकी नहीं हो पाएगी, दिमाग में कोई ना कोई टेंशन रहेगा जिसको लेकर के आप परेशान रहेंगे। और बीमारियों की बात कर लें तो कोई पुराना रोग जिससे आप परेशान थे मुक्ति मिल जाएगी। हालांकि मौसमी बीमारी से आपको सावधान रहना चाहिए, विशेष रूप से अपने बच्चों को सावधान रखना चाहिए, परेशानी हो सकती है। घर के करीब किसी मंदिर में जाकर के थोड़ा सा इत्र दान करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए एक रहने वाला है और लकी कलर है पिंक। बात तुला राशि की कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? तो राशि से चंद्रमा पराक्रम में संचरण कर रहे हैं, तृतीयस्थ संचरण कर रहे हैं। कोई भी अनबन या कठिन परिस्थिति अगर आपकी है तो आज वो खत्म हो जाएगी, बस कोशिश करना होगा, लगातार प्रयत्न आज आपको सफलता दिला देगी। आज किसी खास काम के लिए आपको कड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी, हालांकि उसमें फायदा भी आपको मिल जाएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। अधिकारी वर्ग का जहां सम्मान और सहयोग मिलने वाला है, वहीं शाबाशी भी आपको मिलने वाली है। व्यापारी वर्ग के लिए दिन भागदौड़ भरा रहेगा। दलाली या कमीशन से संबंधित अगर आप काम करते हैं बहुत बढ़िया रहेगा। आज किसी रिश्तेदार के कारण आपको थोड़ा परेशान होना पड़ सकता है। छोटे भाई की समस्या को लेकर के भी कोई चिंता आपको आज परेशान कर सकती है। हालांकि शाम तक हर समस्या का निदान आपको मिल जाएगा। आज अति उत्साह में आकर के कोई काम आपको नहीं करना चाहिए। कोई भी काम करिए पहले विचार करिए, उस पर दस बार सोचिए और तभी कदम उठाइए। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। अगर आप प्रेम संबंध में हैं और अपने प्रेम संबंध को विवाह में बदलने के लिए उत्साहित हैं, पेरेंट्स से बात करिए, सफलता मिल जाएगी। दाम्पत्य जीवन बहुत सुखद है, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत श्रेष्ठ नहीं है, उतार चढ़ाव की स्थिति रहेगी। उच्च शिक्षा के अगर आप विद्यार्थी हैं तो बहुत सफलता मिलते हुए दिखाई नहीं पड़ रही है, कहीं ना कहीं भटकाव की स्थिति बन रही है। भोजन के मामले में आज आपको सावधान रहना चाहिए, सिरदर्द की शिकायत हो सकती है। आज घर के करीब कोई मंदिर हो, वहां जाकर के ब्राह्मण को कुछ दान दीजिए, प्रणाम करिए और प्रणाम करके ही कार्यस्थल की तरफ जाइए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए पांच रहने वाला है और लकी कलर है लाइट ग्रीन। बात वृश्चिक राशि की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है दिन? तो आपकी राशि से चंद्रमा धन भाव में संचरण कर रहे हैं, द्वितीय भाव में संचरण कर रहे हैं। वाणी पर कंट्रोल रखना होगा, वाहन इत्यादि चलाते समय सावधानी रखनी होगी और बिना प्लानिंग किए किस्मत के भरोसे कोई काम नहीं शुरू करना होगा। विशेष रूप से व्यापार आदि का कोई काम करते हैं तो किस्मत के भरोसे कोई काम मत करिए। अपना व्यवहार आज आपको सकारात्मक रखना होगा, प्रैक्टिकल बनना बहुत जरूरी है। संतान को लेकर के जो चिंता आपको सताए जा रही थी वो चिंता समाप्त होने जा रही है। वहीं देखा जाए वैसे तो भाग्य का साथ मिलेगा, लेकिन मैं एक बात आपको समझा देना चाहता हूं कि भाग्य के भरोसे रह करके अगर काम कर रहे हैं तो यहां सफलता नहीं मिल पाएगी। कहीं पैसा अगर आपको फंसा हुआ, आपका फंसा हुआ है तो जिसको आपने भुला दिया है, जिसको आपने भुला दिया है, मैं एक सलाह दूंगा कि हो सके तो एक बार बातचीत करके देखिए, आज किस्मत का साथ आपको मिल सकता है। इस मामले में शायद बात बन जाए। सरकारी नौकरी अगर आप करते हैं दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन जो प्राइवेट जॉब में है थोड़ा मेहनत भरा रहेगा, लेकिन आज की गई मेहनत आने वाले दिनों में आपको जबरदस्त लाभ देने वाली है। व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है, जबरदस्त लाभ होने वाला है। आज किसी से पैसे आपको उधार नहीं लेने चाहिए, अगर ले लिया लौटा नहीं पाएंगे, क्योंकि शास्त्र कहता है बुधवार के दिन अगर ऋण लिया जाए, पीढ़ी दर पीढ़ी बंदा उसका ऋणी रह जाता है। तो आज किसी से पैसे उधार मत लीजिएगा। आज आपके सहयोग से आपके पार्टनर के सारे काम बन जाएंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव आने वाला है आपके लिए। दाम्पत्य जीवन में थोड़ा मतभेद रहने वाला है और यह मतभेद आप ही की तरफ से प्रारंभ होगा, अतः आपको सावधान कर देता हूं, मतभेद की स्थिति मत बनने दीजिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जबरदस्त रूप से मिल रहा है। पेट से संबंधित परेशानी आपको हो सकती है, सरदर्द की शिकायत, माइग्रेन की शिकायत आज आपको परेशान कर सकती है। हो सके तो गाय को रोटी दीजिए खाने के लिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए आठ रहने वाला है और लकी कलर आज आपका बैंगनी है। बात धनु राशि की कर लेते हैं। धनु राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? चंद्रमा का संचरण राशि पर हो रहा है, बढ़िया है। लापरवाही बस मत कीजिएगा, अशांत मत होइएगा, क्योंकि अपना काम आप अपनी लापरवाही से, अपनी उग्रता भरी वाणी से खराब कर लेंगे। हालांकि अगर आप मेहनत करते हैं तो आज आपके सोचे हुए प्रत्येक कार्य पूरे हो जाएंगे। कोई भी परेशानी जो पूर्व से आ रही थी वो आज आपकी खत्म हो जाएगी। पुराना चला आ रहा कोई कोर्ट कचहरी का केस है वो जल्द से जल्द पूरा होने जा रहा है। धन कमाने के नए अवसर आपको प्राप्त होने जा रहे हैं। रुका हुआ पैसा, कहीं फंसा हुआ पैसा, विशेष रूप से अगर सरकारी क्षेत्र में टेंडर इत्यादि से संबंधित कोई काम करते हैं और आपका पैसा सरकार के पास फंसा हुआ है तो मिलने का एक प्रबल योग बन रहा है। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन मेहनत भरा रहेगा। अपर, आपके जो अधिकारी हैं उनकी उनका जो प्रेशर है वो जबरदस्त रूप से आप पर आज हावी रहेगा, यानी प्रेशर बना रहेगा। कोई भी काम करिए सावधानी से करिए, जरा सी लापरवाही, जितना किया धरा है अब तक का, जो सम्मान के पात्र आप बने हुए थे सब मिट्टी में मिल जाएगा। व्यापारी वर्ग के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। पैसों का हिसाब किताब आज आपको ठीक से रखना होगा। मैं बता चुका हूं लापरवाही से नुकसान होने जा रहा है। सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिएगा, क्योंकि सेहत से संबंधित परेशानी आज ज्यादा रहने वाली है। किसी को नीचा दिखाने की अगर कोशिश करने की आदत है, आज इस आदत से दूर रहिएगा। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। पार्टनर से आज आपको बराबर सहयोग और प्रेम मिलता रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखद दिखाई पड़ता है। हालांकि जीवन साथी के जीवन साथी को कुछ परेशानी रहेगी, उनके काम रुक जाने से, कार्य क्षेत्र में परेशानी होने से आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। सेहत की बात कर लें तो सेहत को लेकर विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें तो विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। हालांकि अपनी ही गलती से आप कोई ना कोई परेशानी खड़ी कर लेंगे, अतः जो भी करिए सोच समझ करके करिए। सेहत के मामले में आज आपको सावधान रहना चाहिए, मांसाहार नहीं करना चाहिए। मां दुर्गा को उनके मंदिर में जाकर के लाल चंदन या लाल पुष्प अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक चार रहने वाला है और लकी कलर है आज आपका पीला। बात मकर राशि की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? राशि से चंद्रमा बारहवें संचरण कर रहे हैं, बहुत बढ़िया नहीं है। व्ययाधिक्य की स्थिति बनेगी, नेत्रजन्य रोग की स्थिति बनेगी, वाहन से चोट चपेट से संबंधित घटना और बहुत अधिक खर्च की स्थिति बन रही है। हालांकि कुछ अच्छाइयां हैं, उसे भी आपको सुन लेना चाहिए। कार्यक्षेत्र में बड़े लोगों से आज आपको सम्मान मिलने वाला है। जिम्मेवारियों के प्रति आज आपको सावधान रहना चाहिए। किसी काम को किस्मत के भरोसे नहीं छोड़ना चाहिए। यात्रा का कोई कार्यक्रम बना रखा है तो उसमें बदलाव आपको करना पड़ सकता है।
कार्य क्षेत्र में, प्रोफेशनल लाइफ में आज का दिन बहुत बढ़िया है। नौकरी और व्यापार दोनों में आर्थिक फायदा होगा, लेकिन व्यय अधिक इतना ज्यादा होगा कि मानसिक रूप से आप परेशान रहेंगे या यूं कहिए कि आपका बजट बिगड़ जाएगा। आज आपको भावुक होकर के कोई फैसला नहीं करना चाहिए। जो भी करिए दिमाग से दस दफे सोचिए और तभी कोई फैसला लीजिए। शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। जीवन साथी के साथ संबंध बहुत मधुर रहने वाला है। प्रेमियों के लिए आज का दिन मतभेदपूर्ण है और बेवजह के मतभेद के कारण आज आप बड़े दुखी रहेंगे। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें, कम मेहनत से ही सफलता बड़ी जबरदस्त है। सेहत की बात कर लें, पुराना रोग अगर आपको परेशान कर रहा था ठीक हो जाएगा। हड्डियों में दर्द की शिकायत हो सकती है और अगर आप शुगर के रोगी हैं, मधुमेह के रोगी हैं, परेशान होंगे। हनुमान जी के मंदिर में जाइए और जाकर के हनुमान जी को सिंदूर उनके पैर में लगाइए और वही सिंदूर अपने माथे में लगा लीजिए, बहुत लाभ आपको मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए एक रहने वाला है और लकी कलर है लाइट रेड। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? राशि से चंद्रमा लाभ में चल रहे हैं, बहुत अच्छा। अपनी योजनाओं पर फिर से एक बार विचार करके काम करेंगे, सफलता मिल जाएगी। आपके लिए देखा जाए तो चंद्रमा लाभ भाव में होने के कारण धन के दृष्टिकोण से समय बहुत बढ़िया है। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज का दिन सफलता देने वाला है। अचानक धन लाभ से बिजनेस में नई योजनाएं बन जाएंगी, यानी अचानक धन लाभ होगा और जो चीज आपके ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ था व्यापार में, योजनाएं तो थी लेकिन धन ना होने से आपने उस काम को छोड़ रखा था, बनने लगेगा। प्रोफेशनल रिश्ता यानी कार्यक्षेत्र में आपके जो रिश्ते हैं वो और मजबूत होने वाले हैं, चाहे वो बॉस से हो चाहे वो साथ के कलीग से हो। आज आपको किसी से विवाद नहीं करना चाहिए, विवाद करने से आज आपको बचना चाहिए। पार्टनर के साथ आज का दिन मनोरंजन पूर्ण यानी बहुत बढ़िया बीतेगा। कहीं घूमने के लिए आप साथ जा सकते हैं। दिन बहुत बढ़िया है। जीवन साथी के साथ संबंध बहुत बढ़िया रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। विद्यार्थी वर्ग की बात करें, मेहनत थोड़ी ज्यादा होगी लेकिन रिजल्ट भी बड़ा जबरदस्त मिलने वाला है। सेहत के मामले में आज आपको सावधान रहना चाहिए, विशेष रूप से पेट जन्य रोग आपको परेशान कर सकते हैं। गणेश जी के मंदिर में जाइए और गणेश जी को दुर्वा अर्पित करिए। ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र को बोलते हुए लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए सात रहने वाला है और लकी कलर है ग्रे। बात मीन राशि की करते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है? राशि से चंद्रमा कर्म में संचरण कर रहे हैं, हर प्रकार से आपके लिए बहुत बढ़िया है। घर, परिवार, जमीन जायदाद, हर मामले में ध्यान देने का समय है। दोस्तों से, भाइयों से लाभ मिल जाएगा, सहयोग मिल जाएगा। कोई पुराना दोस्त आज आपका मिल सकता है जिससे मिलकर के मन बड़ा आनंदित होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। कहीं भी रहिए, होश में, जोश में और मन में सकारात्मक विचार रख करके काम करिए, सफलता मिलेगा। होश में रहना होगा, जोश में भी रहना होगा, सबकी मदद मिलती रहने वाली है आज आपको। व्यापार के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। हालांकि धन लाभ और खर्च की स्थिति दोनों सामान्य रहने वाली है। भावनाओं में बहकर के कोई काम मत करिएगा, भावनाओं में बहकर के कोई काम किए नुकसान होगा। अपने दिल की बात आज आपको किसी से शेयर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो नुकसान हो जाएगा। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। हालांकि दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत बढ़िया नहीं कहूंगा।
घर परिवार में कुछ न कुछ आज कलह और तनाव का वातावरण रह सकता है, जिसका सीधा असर आपके दाम्पत्य जीवन पर पड़ेगा। इसके चलते आप परेशान रहेंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन संघर्ष भरा, भरा रहेगा। कड़ी मेहनत के बाद ही आपको सफलता मिलेगी। सीने में जलन, कफ की शिकायत आज आपको हो सकती है, जिससे आप परेशान होंगे। अगर डॉक्टर सही रोग आपका नहीं पकड़ रहा तो हो सके तो डॉक्टर चेंज कर लीजिए, इससे भी आपको लाभ मिल जाएगा। एक काम करिए, कुत्ते को रोटी खिलाइए और रोटी पर थोड़ा शक्कर या गुड़ डाल दीजिएगा, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए तीन रहने वाला है और लकी कलर आज आपका सफेद है। प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। तो अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।